हाँ जी, तो कैसी है हमारी यूट्यूब फैमिली? उम्मीद करती हूँ बहुत अच्छी होगी, स्वस्थ होगी, मस्त होगी और मैं भी अच्छी हूँ आप सभी की दुआओं से। तो आज मैं बात करने वाली हूँ कि शैम्पू में चीनी मिलाने से क्या होता है। चीनी मिलाना चाहिए हमें शैम्पू में या नहीं मिलाना चाहिए? मिलाना चाहिए तो उसके हमें क्या-क्या फ़ायदे मिलते हैं। तो शैम्पू में चीनी मिलाने से हमें कई तरह के फ़ायदे मिलते हैं। हमारे जो बाल होते हैं वो मॉइस्चराइज रहते हैं और हमारे बाल सिल्की रहते हैं, हमारे बाल जल्दी से साफ़ हो जाते हैं। हमें शैम्पू में बस एक चम्मच चीनी मिला मिला लेना चाहिए। तो जब हम शैम्पू में चीनी मिला के बालों को धोते हैं तो हमारी जो स्कैल्प होती है तो वहाँ पे किसी भी तरीके की कोई भी डर्ट होती है, चीनी उस डर्ट को निकालने का काम करती है हमारे बालों को। अगर आपको लगता है कि आपके बाल ग्रोथ नहीं कर रहे हैं तो भी ये नुस्खा आपके काम आने वाला है। शैम्पू में चीनी मिलाने से आपके बाल ग्रोथ भी करने लगेंगे, आपके बाल सॉफ्ट भी होंगे। कभी-कभी क्या होता है कि जो हमारी स्कैल्प होती है तो वहाँ पे दानों जैसी समस्या आ जाती है किसी भी वजह से, चाहे वो केमिकल युक्त शैम्पू यूज करने से या किसी भी रीजन से, तो वो भी ये जो नुस्खा है, ये रेमेडी है, कुछ भी बोल सकते हैं, तो उसमें भी हमें फ़ायदा मिलता है। हमारे अगर स्किन में रैशेज हो गए हैं तो वो भी ठीक हो जाते हैं, दाने हो गए हैं तो वो भी ठीक हो जाते हैं। कुल मिला के चीनी जो है हमारे शैम्पू में मिलाने से हमें कई तरह के फ़ायदे मिलते हैं और हमें चीनी मिला लेना चाहिए, लेकिन आपको हर बार नहीं मिलानी है कि आप सप्ते में अगर चार बार हेयर वॉश कर रहे हैं तो आपको चार बार मिलानी है, जी नहीं, आपको सप्ते में बस एक बार मिलानी है, ज़्यादा नहीं मिलानी है। दो से तीन चार बार नहीं मिलानी है, सिर्फ एक बार मिलानी है। एक बार आप मिलाइए, काफ़ी अच्छे आपको रिजल्ट मिलने वाले हैं। आपकी जो डेड स्किन हो जाती है वो चीनी हटाने का काम करती है, डर्ट को चीनी हटाने का काम करती है, हमारे बालों को सॉफ्ट बनाने का काम करती है, हमारे बालों को सिल्की बनाने का काम करती है, हमारे बालों की ग्रोथ बढ़ाने में मदद करती है और हमारे अगर डेड स्किन है उसको हटाने में, रैशेज है उसको ठीक करने में तो चीनी हमारे लिए फ़ायदेमंद है। लेकिन कोई भी चीज़ है एक लिमिट से ही हमें यूज करना है। जिस तरह से हमें एक्सपर्ट लोग बताते हैं तो उसमें हमें अपना दिमाग नहीं लगाना है कि अगर फ़ायदेमंद है तो हम दस बार इसको यूज़ करें सप्ते में। नहीं जी, आपको सिर्फ सप्ते में एक बार यूज़ करनी है और यूज़ करिएगा। तीन से चार बार यूज़ करने के बाद मुझे अपना फीडबैक ज़रूर दीजिएगा। मैं तो यूज़ करती हूँ, सप्ते में एक बार यूज़ करती हूँ, कभी-कभी नहीं भी करती हूँ, लेकिन हाँ वैसे सप्ते में एक बार हो जाती है मेरी यूज।
तो आई होप वीडियो अच्छी लगी होगी और ये जानकारी शायद काफ़ी लोगों के लिए बिल्कुल न्यू होगी। तो इसी तरह की जानकारियाँ मैं लाती रहती हूँ। चैनल पे अगर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। फिर मिलते हैं एक न्यू वीडियो के साथ, न्यू दिन के साथ, न्यू रेमेडी के साथ, न्यू जानकारी के साथ। तब तक के लिए अपना अपना ख्याल रखिएगा। Thank you, bye bye.